ये मातादी नमस्कार मित्रों आज मैं आपको मा लक्षमी का एक ऐसा चमतकारिक मंत्र बताने जा रहा हूं जो की अतित शिव्क्र कारे करता है इस मंतर के विशेस्ता ये है किसके अंदर किसी प्रकार का बार त्योहार नक्षत्र इत्यादी देखने की आवशक्ता नहीं रहती ना ही किसी प्रकार के समय या कोई प्रकार का काल देखने की आवशक्ता होती है बशर्ते सिर्फ इस मंतर के जब से ही शीक्र लक्ष्मी प्राप्ति हो सकती है जो व्यक्ति संतप्त है दुखी है दीन है जिनको रुपय पैसो की अतिन अवशक्ता है और करज में डूबे हुए हैं हर प्रकार से धन आगमन के समी रास्ते बंध है मा लक्ष्मी की क्रपा उनके उपर अगर नहीं हो रही है या मा लक्ष्मी उनके उपर रुष्ट है जाए जो भी कारण के ओना हो ये उपाए हर प्रकार के व्यक्ति के उपर लब करता है यानि कि उसे अवश्य ही फायदा मिलता है छोटा सा ही यह एक शक्तिशाली शाबर मंत्र है जिसके अंदर असमिश शक्तियां समाई हुई है बशर्त एकांद स्थान में इस मंत्र का जब किया जाना चाहिए जब की संख्या तीन माला प्रति दिन अवशिक है और यह मंत्र जब कभी भी सुबह या शाम को किया जा सकता है मंत्र इस प्रकार है ओम श्रीम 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 परमाम सिध्धीम श्रीम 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 स्वाहा यह मंत्र है और यह चमतकारिक महालक्षमी का सिद्ध शावर मंत्र है क्योंकि शावर मंत्र जल्दी जागरत हो जाते हैं और जल्दी काले करते हैं ऐसे मंत्रों के अंदर कई लंबे समय तक बैठ करके जब करने की आवशकता ने रहती है और हर प्रकार से इस मंत्र के जब सेवित्ती को फायदा मिलता है और शीदर लक्षमी की प्राप्ति अवश्य होती है बसरते इस बात का ध्यान रहे कि इस मंत्र के जब के दोरान इस साधना के दोरान व्यक्टी को सराब मांस और मदीरा किसी प्रकार के नशे पते का सेवन वर्जित रखना चाहिए अन्यथा मंत्र की शक्ती कमजोर हो जाती है इसलिए इस बात का ध्यान रहे कि हमेशा साथविक अवस्ता में इस मंत्र का जब करे अवश्य ही आपकी दिन अवस्ता दूर हो जाएगी और अतिशिक्र अलक्ष्मी प्राप्ति होगी आपका हर प्रकार से करज दूर होगा और धन आगमन के रास्ते बढ़ेंगे व्यापार सुचारू होगा व्यापार में बढ़त होगी हर प्रकार से धन आगमन होगा इसमें संदेह नहीं है दिशा इसमें उत्तर रखी जाएगी माला किसी प्रकार की भी ले सकते हैं और अपनी स्वेच चाक्या रूसार मंतर जब करना है कम से कम तीन माला इस मंतर का जब प्रति दिन आवेशक है धन्यवाई बाद